रमना हर रोज अपनी गाय का दूध निकालकर पास ही में रहने वाले आश्रम में स्वामी जी को दिया करती थी। यूं ही एक दिन रमना जब दूध देने स्वामी जी के यहाँ गई, तब स्वामी जी ने उससे कहा, रमणा, तुम हर रोज मुझे मुफ्त में दूध दे रही हो। तुम्हारे दिए हुए दूध से हर दिन मेरी भूख मिट जाती है, पर उसके बदले में मैं जब तुम्हें कुछ देना चाहता हूँ तो तुम मना करती हो। तुम्हें कुछ चाहिए हो तो मांग लो, मैं तुम्हें दूंगा। स्वामी जी, मुझे इस गरीबी की अब आदत हो गई है और मेरे बच्चों को आप जैसे पुण्य इंसान की वजह से कोई कष्ट नहीं है। मेरी चिंता आप छोड़ दीजिए, पर मेरे बच्चों पर अपना आशीर्वाद यूं ही बनाए रखिए। स्वामी ने भी रमणा की बातें मान ली। रमणा घर पहुंचकर अपने बच्चे बालू और कीर्ति से बात कर रही थी। सुन बालू और कीर्ति, तुम दोनों आजकल बड़े शरारती बनते जा रहे हो। आसपास के बच्चों के साथ खेल रहे हो। उनके साथ खेलना गलत नहीं है, पर अगर उनके माता-पिता ने तुम्हें उनके साथ खेलते हुए देखा और डांटा तो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी। रमणा की बातें सुन बालू ने उससे कहा, माँ, ऐसा कुछ नहीं होगा। बालू, आजकल मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती। तुम दोनों मेरी सहायता करोगे तो अच्छा रहेगा। माँ, हम बिल्कुल आपकी मदद करेंगे। आपको जब भी सहायता की जरूरत होगी बता देना। ऐसे कीर्ति ने कहा। यूं ही कुछ दिन बीत गए। बालू और कीर्ति हमेशा माँ का साथ देते हुए उसकी सहायता करने लगे। यूं ही दिन गुजर रहे थे। अचानक एक दिन बीमारी के चलते रमणा बेहोश होकर गिर पड़ी। माँ, माँ, उठो ना माँ। दीदी, क्या हुआ? क्या हुआ होगा माँ को? ये उठ क्यों नहीं रही है? माँ, माँ को क्या हुआ दीदी? यूं बालू रोते हुए रमणा को जगाने की कोशिश कर रहा था। बालू, माँ हमेशा कहती रहती है ना कि उसकी तबीयत ठीक नहीं, शायद इसीलिए कुछ हुआ होगा। जल्दी अस्पताल ले चलते हैं। ये सोचकर बालू और कीर्ति रमणा को तुरंत अस्पताल ले जाते हैं। रमणा की अच्छे से जांच करने के बाद डॉक्टर ने बालू और कीर्ति से कहा, देखो बच्चों, तुम्हारी माँ की सेहत बहुत खराब हो चुकी है। उसे फिर से ठीक होने के लिए बहुत समय लग सकता है और अगर वो साधारण अवस्था में आ भी गई तब भी पहले की तरह काम नहीं कर पाएगी। इसका क्या मतलब हुआ डॉक्टर? क्या अब से हमें माँ का पूरी तरह से ध्यान रखना होगा? अपने पलकों पर बिठाकर ध्यान रखना होगा? हाँ, सही कहा। अब से तुम्हें अपनी माँ का एक छोटे बच्चे की तरह ध्यान रखना होगा। ठीक है डॉक्टर, आज के बाद हम माँ का अपने पलकों पर बिठाकर ध्यान रखेंगे। फिर कीर्ति और बालू अपने माँ को लिए अपने घर लौटते हैं। उस दिन से कीर्ति और बालू अपने माँ को बहुत प्यार से देखने लगे।
जो काम रमणा किया करती थी वो अब दोनों बच्चे करने लगे थे। इसी तरह दिन गुजर रहे थे, पर सारे काम करने वाली रमणा ही जब बीमार हो गई तब बच्चों के कंधों पर ही सारा बोझ आ गया था। अब घर में पैसे कमाने वाला कोई नहीं था, इसलिए उन दोनों को बहुत तकलीफ हो रही थी। घर में ठीक से खाने के लिए भी कुछ नहीं हुआ करता। जो थोड़ा बहुत घर में था वो रमणा को खिलाकर वो दोनों यूं ही भूखे सो जाते। यूं ही कुछ दिन बीते। यूं एक दिन स्वामी जी सीधे रमणा से मिलने वहां पर आए। रमणा की ऐसी हालत देखकर स्वामी जी ने कहा, बालू, कीर्ति, तुम्हारी माँ की सेहत इतनी बिगड़ने तक मुझे खबर क्यों नहीं दी? तुम्हारी माँ हर दिन मुझे कितने प्यार से दूध दिया करती थी, पर कभी भी उसने उस दूध के बदले में मुझसे कुछ नहीं लिया। हर समय तुम दोनों की चिंता करती रहती है। वो हमेशा तुम दोनों के बारे में ही सोचा करती थी। पिछले कुछ दिनों से रमणा हमारे यहाँ दूध देने नहीं आ रही थी, तभी मुझे आई किसी मुसीबत का आभास होने लगा था। मैंने ये सोचा था कि शायद गाय दूध नहीं दे रही होगी। यही देखने के लिए मैं यहाँ पर आया तो देखा कि रमणा इस तरह बीमार पड़ी है और तुम दोनों यहाँ पर इतने कठिन गरीबी का सामना कर रहे हो। तुम्हारी माँ हमेशा मुझसे एक ही चीज मांगा करती थी। उसने मुझसे कहा था कि जब मेरे बच्चे गरीबी का अनुभव कर रहे हो तब उनकी सहायता करना। लगता है अब रमणा का ऋण चुकाने का समय आ गया है। ऐसा कहकर स्वामी जी तुरंत गाय के पास गए। उसके ऊपर हाथ रखकर आंखें बंद कर उन्होंने कुछ मंत्र पढ़े। इस तरह कुछ समय तक करने के बाद स्वामी जी बालू और कीर्ति के पास आए और उनसे कहा, बालू, कीर्ति, अब तक तुम्हारे पास जो गाय थी उसे मैंने jadui gaay में बदल दी है। वो अब से हर रोज बाकी गायों की तरह दूध नहीं देगी, बल्कि सोने का दूध ही देगी। गाय के दूध में मिले सोने को बेचकर तुम पैसे बना सकते हो। पर एक बात बहुत ध्यान से सुनना, हर दिन जब तुम गाय का दूध निकालोगे तो पहले तुम्हें मामूली दूध ही मिलेगा, उसके कुछ देर बाद जादुई दूध मिलेगा। उस निकले हुए दूध को तुम अपनी माँ को पिलाना। उस दूध की वजह से तुम्हारी माँ की सेहत पहले जैसी फुर्तीली हो जाएगी। ये कहकर स्वामी जी वहां से चले गए। स्वामी जी के कहे अनुसार बालू और कीर्ति गाय का निकाला हुआ पहला दूध माँ को पिलाते हैं। फिर उसके बाद आया सोने का दूध बेचकर पैसे कमाने लगते हैं। यूं दिन प्रतिदिन रमणा की सेहत सुधरने लगी। बालू और कीर्ति भी बहुत सारे पैसे कमाकर खुशी से रह रहे थे। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक और कमेंट करना। ऐसे इंटरेस्टिंग stories के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.
किसी गांव में कीर्ति और बालू नाम के भाई बहन रहते थे। कुछ समय पहले तक वे दोनों अपने माता पिता के साथ बहुत खुशी से रहते थे, पर अचानक हुए एक हादसे में उनके माता पिता का देहांत हुआ, जिस वजह से वे दोनों अनाथों की जिंदगी जी रहे थे। यूं एक दिन बालू ने अपनी दीदी कीर्ति से कहा,
दीदी, क्रिसमस का त्योहार आ रहा है ना? पिछले बरस तक हम माँ बाबूजी के साथ कितने अच्छे से मनाते थे ना त्योहार। अब क्या हम बिना माँ बाबूजी के क्रिसमस का त्योहार मनाएंगे दीदी?
बालू उदास हो रहा था। माँ बाबूजी तो अब नहीं रहे ना, अब हमारा साया वो ऊपर वाला ही है। हमारे लिए माँ और बाबूजी दोनों वही हैं। माँ बाबूजी के नहीं रहने के दुख से उभरने के लिए हमें सारा भार अब भगवान पर ही डालना है। कीर्ति ने भाई को समझाया। यूं दोनों भाई बहन बात कर रहे थे। उनके घर के पड़ोस में बबलू नाम का एक लड़का रहा करता था। उसके पिता बहुत धनवान थे, इसी वजह से बबलू हर किसी से घमंड से बात किया करता था। कीर्ति और बालू को हमेशा रुलाया करता था। अचानक उस रात कीर्ति और बालू जब बात कर रहे थे, बबलू वहां पर आया।
अरे ओ गरीब बच्चों, क्रिसमस की तैयारियां शुरू नहीं की तुमने अभी तक? वैसे भी तुम दोनों क्या तैयारियां करोगे, तुम्हारे पास पैसे जो नहीं हैं और ना ही पैसे देने के लिए माता पिता हैं। मेरी तरह ना तुम्हारे पास पैसे हैं और ना ही माँ बाबूजी। तुम दोनों क्या मनाओगे? क्रिसमस के दिन हम बहुत बड़ी पार्टी कर रहे हैं, तुम यहाँ दिखाई मत देना। तुम जैसों को हमारे आसपास रहता देख हमारी इज्जत कम न हो जाए कहीं। अगले दिन आ सकते हो हमारे घर, क्रिसमस के दिन बचा हुआ कुछ होगा तो दे दूंगा। बेचारे, वैसे हम जितनी कीमती चीजें खाते हैं तुमने देखी भी नहीं होगी।
बबलू उन दोनों की खूब बेइज्जती कर वहां से चला जाता है। बबलू के वहां से जाने के बाद बालू ने अपनी दीदी से कहा,
देखा तुमने उस बबलू को कितना घमंड है। उनके पास इतने पैसे हैं ना और हमारे पास नहीं है, इसलिए हमें कितना कुछ बोल गया वो।
तब कीर्ति ने भाई को समझाया, हम जैसे गरीब लोगों को ये पैसे वाले लोग ऐसे ही तुच्छ मानते हैं। उस पर अगर वो हमें कुछ कह देगा तो जवाब देने के लिए अपने साथ माता पिता नहीं है ना, और ना ही उनका धीरज है, इसलिए ये लोग जो मुंह में आता है वो बोलकर चले जाते हैं। हमें ये सब बर्दाश्त करना होगा बालू, जब तक हम इनकी तरह पैसे नहीं कमा लेते हम कुछ नहीं कर सकते। यूं देखते देखते क्रिसमस का दिन आ गया। बालू, हमने सोचा था ना कि इस बार हम क्रिसमस मनाएंगे, पर हमारे पास पैसे नहीं हैं। बता अब हम क्या करेंगे?
दीदी, कहते हैं ना कि क्रिसमस के दिन सांता क्लॉज आकर बहुत सारे उपहार देते हैं, तो क्या हमारे यहाँ कोई नहीं आएगा?
बालू, ये सब जो धनी लोग होते हैं ना, वे अपने बच्चों को खुश करने के लिए ऐसी चीजें करते हैं, बस और कुछ नहीं। भला हमें कौन जानता है, हमें कौन उपहार देगा? कीर्ति ने बालू को समझाया। उसी गांव में गणपति नाम का एक आदमी रहा करता था। उसे लोगों की सेवा करना बहुत अच्छा लगता था। वो भी बहुत धनी था, लेकिन धन का उसे थोड़ा भी घमंड नहीं था। ऊंच नीच का भेदभाव हटाकर वो सभी से बहुत प्यार से बात किया करता था। सबकी सहायता करने के लिए तत्पर रहता था। ऐसे में गणपति ने कुछ अलग करने की सोची। तब उसने मन ही मन कहा,
वैसे लोग मुझसे जब भी सहायता मांगते हैं, मैं जितना बन पाता है करता हूँ, पर क्या सच में उनकी जरूरत के लिए ही वो पैसे पूछते हैं या मैं दे रहा हूँ इसलिए पूछ कर ले जाते हैं? यही तो मैं नहीं जानता। कहीं इसी बात का फायदा उठाकर वे मुझसे पैसे ले जाकर अपने अय्याशी में तो खर्च नहीं करते ना? अगर ऐसा है तो पैसे देकर मैं तो उन्हें बिगाड़ रहा हूँ। मुझे इस विषय में कुछ करना होगा। अब वैसे भी क्रिसमस आ रहा है, मैं सांता क्लॉज के रूप में पूरे गांव में घूमूंगा। तब मैं ये जान पाऊंगा कि किसको सच में पैसों की जरूरत है, कौन तकलीफ में है। इस तरह मैं उनकी ही मदद कर पाऊंगा जो सच में जरूरतमंद हो।
ऐसे उसने तय किया। फिर गणपति सांता क्लॉज के भेष में खुद को बदलकर गांव में घूमकर लोगों की जरूरतें जानने लगा और उन्हें उपहार देने लगा। यूं गणपति घूमते हुए उदास बैठे हुए कीर्ति और बालू के घर तक पहुंचा। सांता क्लॉज के भेष में गणपति कीर्ति और बालू के सामने जाकर खड़ा होता है।
बच्चों, क्या हुआ तुम दोनों को? क्रिसमस त्योहार के दिन तुम दोनों का यूं उदास बैठना मुझे अच्छा नहीं लग रहा। मैं सांता क्लॉज हूँ, तुम दोनों के लिए यहाँ पर आया हूँ, खूब सारे उपहार लाया हूँ।
अरे वाह, ये तो सच में सांता क्लॉज है दीदी। और अपने लिए देखो तो कितने सारे उपहार लाए हैं इन्होंने, देखो ना दीदी। बालू खुशी में उछल उछल कर अपने दीदी से कह रहा था। कीर्ति को सांता क्लॉज के सच में उनके घर पर आने की खुशी तो थी ही, पर अपने बालू को इतना खुश देखकर वो और भी ज्यादा खुश हुई। सांता के भेष में आए गणपति ने क्रिसमस ट्री के साथ साथ बहुत सारे उपहार भी दिए, जिन्हें देख बालू और कीर्ति के खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। तभी वहां पर बबलू भी आया।
सांता क्लॉज, आपका इस तरह गरीब बच्चों के घर आना मुझे अच्छा नहीं लगा। मैंने आपके स्वागत के लिए घर में बहुत सारी तैयारियां कर रखी है, पर आप वहां न आकर ऐसी छोटी सी झोपड़ी में इन बच्चों के पास आए हो, ये मेरी समझ में नहीं आया।
बच्चा, तुम्हारे पास पैसा तो बहुत है और साथ में घमंड भी। ऐसे घर में भला कौन आना चाहेगा? मनुष्य हो या खुद भगवान, किसी के घर जाने के लिए वो पैसा नहीं देखते। अगर वो कुछ देखते हैं तो साफ हृदय और द्वेष रहित मन। इसीलिए तो मैं इन दोनों के पास आया था। ऐसे गणपति ने समझाया। उसके बाद बबलू को उसने एक टॉफी दे दी। आपने उनको इतने बड़े बड़े उपहार दिए और मुझे एक छोटी सी कैंडी, ये मुझे नहीं चाहिए।
बबलू, अगर तुम्हें ये उपहार चाहिए तो तुम इसे ले सकते हो।
तुम्हें मिले हुए उपहार तुम मुझे दे दोगे? बस तुमने साबित कर दिया कि तुम्हारा हृदय कितना बड़ा है। आज के बाद मैं तुम दोनों को कुछ भी नहीं कहूँगा। तुमसे ही क्या, किसी से भी मैं पैसों के घमंड में बात नहीं करूँगा। बालू समझ गया था। इसी को तो सही मायने में त्योहार कहते हैं। ऐसा कहकर गणपति वहाँ से चला जाता है। उस दिन से कीर्ति, बालू और बबलू बहुत अच्छे दोस्त बन गए थे।